Hello everyone, welcome back to my channel. I hope अब आपको ऑडियो क्वालिटी बहुत ही अच्छा लग रहा होगा, क्योंकि हम लोग माइक का प्रॉब्लम सॉल्व कर लिए हैं। तो अब से जो सारी वीडियोस आएंगी उसमें आपको यही माइक और इसके जो सारे सिस्टम हम लोग किए हैं वही यूज़ होगा। तो I hope आपको ऑडियो और वीडियो दोनों ही क्वालिटी अब आपको बहुत ही अच्छी मिलेगी। आज के क्लास में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं कन्वेयर बेल्ट के बारे में। कन्वेयर बेल्ट आपको यूनिट नंबर 4 का सेकंड पार्ट है। फर्स्ट आपको हॉइस्टिंग इक्विपमेंट था, सेकंड पार्ट था आपको कन्वेइंग इक्विपमेंट। तो कन्वेइंग इक्विपमेंट के अंदर हम लोग कन्वेयर बेल्ट के बारे में आज के क्लास में डिस्कस करेंगे। इस क्लास के डिस्कशन के बाद आपका यूनिट नंबर 4 कंप्लीट हो जाएगा। रिमेनिंग 2 यूनिट रह जाएंगे, यूनिट नंबर 5 और यूनिट नंबर 7, जिसमें से यूनिट नंबर 5 हम लोग फिर नेक्स्ट वाले क्लास से स्टार्ट करेंगे। यूनिट नंबर 6 के वीडियोस अपलोडेड है पहले से, तो हम लोग 5 कंप्लीट करने के बाद यूनिट नंबर 7 पे चले जाएंगे। मुश्किल से आपको 5-6 क्लासेस में आपको ये पूरा ACTE का जो सिलेबस है वो कंप्लीट हो जाना चाहिए। तो अब आज जो हम लोग पढ़ेंगे वो होगा हम लोगों का कन्वेयर बेल्ट। कन्वेयर बेल्ट एक टाइप का कन्वेइंग इक्विपमेंट है। कन्वेइंग इक्विपमेंट क्या होता है? जो जिससे आप अपने मटेरियल को एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन तक मूव कर सकते हैं, ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, उसको हम लोग कहते हैं कन्वेइंग इक्विपमेंट्स। तो वाइडली जो कन्वेइंग इक्विपमेंट्स यूज होते हैं वो होते हैं आपको कन्वेयर बेल्ट्स, ट्रैक्टर्स, डंपर्स और ट्रक्स। ये चार जो हैं ये बेसिक आपको कन्वेइंग इक्विपमेंट्स होते हैं जो हम लोग यूज़ करते हैं। और भी बहुत सारे कन्वेइंग इक्विपमेंट्स होते हैं, हम लोग हैंड ऑपरेटेड कन्वेइंग इक्विपमेंट्स भी यूज़ करते हैं, बट हम लोग का जो डिस्कशन होगा वो बेसिकली इन चार टॉपिक्स के ऊपर होगा, जिसमें से हम लोग ब्रॉडली एक्सप्लेन करेंगे कन्वेयर बेल्ट्स को। और बाकी क्योंकि आपके ट्रक्स में, डंपर्स में और ट्रैक्टर्स में कुछ बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करने को नहीं है, तो इन तीनों का हम लोग इमेजेस शो कर देंगे और आपको जो इसका डिटेल इन्फॉर्मेशन रहेगा, जो थ्योरी रहेगा, एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस रहेगा, वो सारा आपके नोट्स में गिवन रहेगा, क्योंकि इसमें आपको कुछ एक्सप्लेन करने के लिए बहुत ज़्यादा नहीं है ट्रैक्टर्स और ट्रक्स का, इसलिए इस टॉपिक को हम लोग बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करेंगे। हम लोग एक्सप्लेन करेंगे कन्वेयर बेल्ट्स को, क्योंकि कन्वेयर बेल्ट्स का फंक्शन और उसका यूज़, उसके Parts, ये समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी होता है। अब आपको कन्वेयर बेल्ट्स में क्या क्या Parts यूज होते हैं, इससे पहले आपको समझना होगा कन्वेयर बेल्ट क्या होता है। हम लोग कन्वेयर बेल्ट के बारे में एक बार यूनिट नंबर 3 में डिस्कशन कर चुके हैं। कन्वेयर बेल्ट आपको यूज़ किया जाता है जब आपको किसी बहुत ही ऐसा लोकेशन होता है जहां पे आपका कोई मूवमेंट ऑफ कोई भी व्हीकल का मूवमेंट जो है वो आपका अलाउड नहीं है या फिर आपका पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। जैसे अगर आपको रिवर के एज पे अगर आपको कोई कंस्ट्रक्शन करना है और आपको अगर उस एज पे आपको कोई सामान भेजना है, या फिर आप इस तरह समझिए कि आपको कोई एक ड्रेन है, अब आपको ड्रेन के इस तरफ से उस तरफ में अगर आपको कोई सामान भेजना है, उस तरफ आपका कंस्ट्रक्शन हो रहा है ड्रेन के, और ड्रेन का साइज जो है वो कंसिडरेबल मतलब लार्ज है जिसमें आप स्लैब्स वगैरह भी प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं, तो आपको वैसे केसेस में अगर आप ट्रैक्टर से या ट्रक से अगर आप एक तरफ मटेरियल लोड करेंगे और फिर उसका अगर उस ड्रेन के ऊपर में अगर एक छोटा सा कोई कलवर्ट या कोई उसको क्रॉस करने के लिए जो क्रॉस ड्रेनेज स्ट्रक्चर होता है वो आपका अगर थोड़ा डिस्टेंस पे होगा और वो डिस्टेंस से बार बार आपको ट्रक्स या ट्रैक्टर से मटेरियल कन्वे करना पड़ेगा, और उसके बाद अगर आप बिल्डिंग बना रहे हैं और आप सेकंड फ्लोर बना रहे हैं तो फिर वहाँ ग्राउंड फ्लोर से भी सेकंड फ्लोर पर ले जाना पड़ेगा। तो ये सारा ट्रबल जब आता है, या फिर जब आपका कॉस्ट, आपका कन्वेयर बेल्ट को यूज़ करने का कॉस्ट आपके कन्वेइंग इक्विपमेंट जैसे ट्रैक्टर या ट्रक से मटेरियल को ले जाने का जो कॉस्ट है उसके इक्वल या फिर कम होता है, तो हम लोग कन्वेयर बेल्ट यूज़ करते हैं। तो ये दो आपको प्राइम एग्जांपल्स है कि हम लोग कन्वेयर बेल्ट कब यूज़ करेंगे। जब आपको लोकेशन टेरियस है, जैसे आपका एक तरफ हम लोग अभी ड्रेन का एग्जांपल दिए, आपका एक तरफ मटेरियल रखा हुआ है और दूसरी तरफ आपका बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन हो रहा है, बीच में आपका ड्रेन है या कोई ऐसा पिट है जिसको आप क्रॉस नहीं कर सकते हैं, आपका व्हीकल क्रॉस नहीं कर सकता है और मटेरियल्स बहुत ज़्यादा अमाउंट में होंगे तो आप मैनुअली भी उसको आप क्रॉस नहीं करा सकते हैं। तो वैसे केसेस में हम लोग कन्वेयर बेल्ट का यूज़ करते हैं। अब कन्वेयर बेल्ट में क्या करते हैं, कन्वेयर बेल्ट हम लोगों का अगर एक किसी भी जहाँ पे हमारा मटेरियल गिरा हुआ है वहाँ से जब हम लोगों को ले जाना है अपने बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में किसी भी फ्लोर पे, तो या तो हम लोग इंक्लाइन ले जा सकते हैं अगर हम लोगों को हाइट भी अचीव करना है, या फिर अगर हम लोगों को सिर्फ स्ट्रेट ही ले जाना है और दूसरे लोकेशन पे उसको हॉरिजॉन्टल लोकेशन पे ही हम लोगों को ड्रॉप कर देना है, तो हम लोग इंक्लाइन नहीं यूज़ करके स्ट्रेट हम लोग हॉरिजॉन्टल कन्वेयर बेल्ट भी यूज़ कर सकते हैं। तो डिपेंड करता है लोकेशन कैसा होगा, उसके हिसाब से हम लोग या तो हॉरिजॉन्टल यूज़ करेंगे या हम लोग इंक्लाइंड यूज़ करेंगे। तो कन्वेयर बेल्ट बेसिकली आपको तीन टाइप्स के होते हैं, पोर्टेबल कन्वेयर, फीडर कन्वेयर और स्प्रेडर कन्वेयर। ये तीन टाइप्स के आपको कन्वेयर बेल्ट्स होते हैं। तीनों के इमेज आपके स्क्रीन पे आ जाएगा। जो पहला इमेज आप देख रहे हैं वो है आपका पोर्टेबल कन्वेयर, दूसरा है आपका सीरीज कन्वेयर, इसको हम लोग फीडर कन्वेयर भी कहते हैं, और तीसरा है आपका स्प्रेडर कन्वेयर। अब ये तीनों का जो पर्पस होता है, तीनों का जो फंक्शन होगा वो एक जैसा ही होगा, तीनों का जो वर्क करने का प्रोसेस होगा, कंस्ट्रक्शन होगा, वो एक जैसा होगा। सिर्फ इसमें जो इनका वर्किंग होता है कि ये आउटपुट क्या दे रहे हैं उसके हिसाब से ये तीनों डिफाइन किए जाते हैं। पोर्टेबल कन्वेयर तो आपको लोकेशन के हिसाब से और आपके, क्योंकि आप पोर्टेबल कन्वेयर एक किसी इक्विपमेंट के ऊपर या तो ट्रक्स के ऊपर या फिर किसी एक पोर्टेबल फ्रेम के ऊपर इस तरह से वो एडजस्ट किया जाता है, सेट किया जाता है कि आप उसको साइड पे मैनुअली किसी भी लोकेशन पे आप उसको मूव कर सकते हैं, इसलिए उसका नाम होता है पोर्टेबल कन्वेयर। जो फीडर कन्वेयर की हम लोग बात करते हैं, फीडर कन्वेयर को हम लोग सीरीज कन्वेयर भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि फीडर कन्वेयर में जब आपको अलग अलग कन्वेयर बेल्ट्स को यूज करते हुए अगर आपको अपने डिजायर्ड लोकेशन पे पहुंचना है या डिजायर्ड हाइट पे पहुंचना है, तो आप एक कन्वेयर बेल्ट से मटेरियल डिस्चार्ज करेंगे, वो डिस्चार्ज होकर दूसरे कन्वेयर बेल्ट पे गिरेगा, फिर वहां से वो आगे प्रोसेस होगा, फिर वहां से डिस्चार्ज होकर वो तीसरे कन्वेयर बेल्ट पे जाएगा। इसलिए इसको हम लोग कहते हैं सीरीज कन्वेयर या फिर फीडर कन्वेयर। और तीसरा जो टाइप होता है वो होता है स्प्रेडर कन्वेयर। स्प्रेडर कन्वेयर आप ज़्यादातर यूज़ देखते हैं अपने इंडस्ट्रीज़ में, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ में, जैसे आपके कोई भी बिस्किट के मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री हो गया, सोप्स का हो गया, जिसमें आपको छोटे छोटे कंपोनेंट्स को स्प्रेड करके अलग अलग डिवाइड करना होता है, वहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं अपना स्प्रेडर कन्वेयर। ज़्यादातर हम लोग कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में भी स्प्रेडर कन्वेयर यूज़ करते हैं जब हम लोगों को एग्रीगेट्स को अलग अलग डिफाइन करना पड़ता है, अलग अलग स्प्रेड करना पड़ता है। लेकिन हम लोग जो हमारा जो डिस्कशन होगा वो इन जनरल हम लोग फीडर टाइप के कन्वेयर के बारे में डिस्कस करेंगे। हम लोग उसी के सारे पार्ट समझेंगे। कन्वेयर बेल्ट का Parts एक जैसा ही होता है। फीडर कन्वेयर को हम लोग इसलिए समझ रहे हैं क्योंकि उसमें जो आपको इक्विपमेंट्स यूज होते हैं वो आपको ज़्यादा, जो कन्वेयर बेल्ट में सबसे मैक्सिमम इक्विपमेंट्स यूज हो सकते हैं, जो कंपोनेंट यूज हो सकते हैं, वो सारे आपको फीडर सिस्टम में यूज होते हैं और स्प्रेडर में यूज होते हैं। तो हम लोग फीडर यूज़ करेंगे क्योंकि हम लोगों को कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज में ज़्यादातर जो है वो फीडर कन्वेयर ही यूज़ होता है। तो हम लोग उसको समझेंगे कि किस तरह से उसमें मटेरियल सप्लाई किया जाता है और मटेरियल किस तरह से डिस्चार्ज होता है। इसके बीच में आपका कन्वेयर बेल्ट का जो टोटल सिस्टम है, टोटल कंपोनेंट है, वो सारी चीज़ों को हम लोग समझेंगे। तो आपके बोर्ड पे जो आप इमेज देख रहे हैं ये आपको एक टिपिकल हम लोग एक कन्वेयर बेल्ट का इमेज बनाए हैं कि अगर एक कन्वेयर बेल्ट में सारे इक्विपमेंट्स मौजूद हो तो उसमें क्या क्या इक्विपमेंट्स हो सकता है। अब इसमें आपको दिख रहा होगा, सबसे पहले हम लोग कंपोनेंट्स की बात कर लें तो सबसे पहला कंपोनेंट होगा हेड पुली, सेकंड है टेल पुली, थर्ड है स्नब पुली, ये एक्चुअली SNUB है, स्नब। फोर्थ है आपको बेंड पुली, फिफ्थ है आपको टेकअप पुली, सिक्स्थ है कन्वेयर बेल्ट, सेवन है फीडर, एट है स्क्रू टेकअप, और एक और इंपॉर्टेंट होता है जो आपको स्क्रीन पे अभी नहीं दिख रहा होगा वो है आइडलर। अब ये आपको टोटल 9 जो है ये आपके इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स है कन्वेयर बेल्ट के। अगर आपको एग्जाम में थ्योरी पूछा जाता है कि कन्वेयर बेल्ट को एक्सप्लेन कीजिए with neat and clean diagram, तो ये आपका एक टिपिकल डायग्राम होगा और आपके ये टोटल 9 कंपोनेंट्स होंगे। अब ये सारे 9 कंपोनेंट्स क्या होते हैं और इनका फंक्शन क्या क्या है, सबसे पहले आपको ये समझना है कि कन्वेयर बेल्ट कैसे वर्क करता है। कन्वेयर बेल्ट में आप किसी भी एक लोकेशन पे आप अपने सामान को या फिर आप अपने मटेरियल को देते हैं कन्वेयर बेल्ट पे, और वो आपको मूव होकर के जो कन्वेयर बेल्ट का लेंथ होता है उस लेंथ तक वो पहुंचने के बाद वो वहां से डिस्चार्ज हो जाता है। कन्वेयर बेल्ट आपने कई बार देखा होगा, एयरपोर्ट्स पे आप देखते हैं या फिर आप मॉल्स वगैरह में देखते हैं। तो कन्वेयर बेल्ट का काम होता है कि बिना मटेरियल को कन्वे किए हुए मटेरियल एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन में पहुंच जाए कन्वेयर बेल्ट के हेल्प से। जो एफर्ट आपका उसको कन्वे करने में लगता या फिर जो इक्विपमेंट आपको लगता, ट्रक्स लगते, ट्रैक्टर्स लगते या फिर आपका लेबर फोर्स लगता, वो सारा चीज़ नहीं लग करके एक ऑटोमेटिक मशीन, एक इक्विपमेंट को यूज करके आप मटेरियल को एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन पे भेज देते हैं। तो अब इसमें क्या क्या इक्विपमेंट जो इंपॉर्टेंट होता है, तो सबसे पहला इक्विपमेंट जो इंपॉर्टेंट होता है वो होता है कन्वेयर बेल्ट। सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है कन्वेयर बेल्ट का, क्योंकि इस बेल्ट के ऊपर ही हमारा सारा सामान प्लेस्ड होता है और ये आपको किसी भी डिजायर्ड लोकेशन तक जो कन्वेयर बेल्ट का लेंथ होता है वो लेंथ के हिसाब से कन्वेयर बेल्ट जाना जाता है। अलग अलग लेंथ के आते हैं, 20 मीटर से स्टार्ट होता है और 50 मीटर्स 100 मीटर्स तक के कन्वेयर बेल्ट आपको होते हैं। आपके साइट कंडीशन के हिसाब से आप ऑर्डर देते हैं और उस लेंथ का ही आपको कन्वेयर बेल्ट प्रिपेयर्ड होकर के आता है। उसके सारे जो बेल्ट्स होते हैं, उसके सारे जो इक्विपमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं वो आपके लेंथ के हिसाब से ही एडजस्ट होते हैं।
अब कन्वेयर बेल्ट सबसे इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि कन्वेयर बेल्ट ही एक ऐसा इक्विपमेंट होता है जिसके ऊपर आप अपने मटेरियल्स पुट करते हैं। अगर आप एग्रीगेट, ड्राई एग्रीगेट पुट कर रहे हैं, आप सीमेंट, सैंड और एग्रीगेट को मिक्स करके अगर आप एक मिक्सचर पुट कर रहे हैं विदाउट वाटर, ताकि जब वो डिजायर्ड लोकेशन में पहुंचेगा वहां पे फिर आप उसको वाटर के साथ मिक्स करेंगे और फिर आपका कॉन्क्रीट तैयार हो जाएगा। अगर आप ऐसा ड्राई मटेरियल कन्वे करना चाह रहे हैं तो आपका जो कन्वेयर बेल्ट है वो उस रेजिस्टेंस को, उस एब्रेशन को और उस सारे लोड्स को कैरी कर सके। तो कन्वेयर बेल्ट्स आपको जनरली जो आपको बना हुआ होता है वो होता है आपको वोवन कॉटन डक्स का। अब वोवन कॉटन डक्स का इमेज आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, ये बहुत ही आपको थिन लेयर्स के होते हैं। तो ये आपको एडहेसिव के हेल्प से आपको जो अभी आपका डिजायर्ड थिकनेस होता है उस डिजायर्ड थिकनेस के बनाए जाते हैं, इसी के सारे लेयर्स को एडहेसिव से ग्लू करके। अब इसके बाद इसको प्रोटेक्ट करने के लिए, क्योंकि ये आपको एब्रेशन और पॉइंटेड मटेरियल्स के उस यूज से आपको ये ख़राब हो सकता है, तो इसको प्रोटेक्ट करने के लिए हम लोग अलग अलग कोटिंग्स प्रोवाइड करते हैं, अलग अलग कवरिंग्स प्रोवाइड करते हैं, जो कि आपको नायलॉन का हो सकता है, रबड़ का हो सकता है, या फिर आपको एस्बेस्टस का हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं कि आप कैसा यूज़ करने वाले हैं अपने कन्वेयर बेल्ट को। जनरली जो आप देखते हैं वो आपके रबड़ के कवरिंग्स होते हैं। अगर आपको हीटेड मटेरियल देना है, कोई ऐसा मटेरियल देना है जो हीटेड है जिससे कन्वेयर बेल्ट ख़राब हो सकता है, तो आप उसके ऊपर एस्बेस्टस का कवरिंग लगाते हैं, क्योंकि एस्बेस्टस हीट को रेजिस्ट कर लेता है। तो एस्बेस्टस कवर के अंदर जब आपका वोवन कॉटन डक रहता है तो वो आपको स्ट्रेंथ भी प्रोवाइड करता है जो उसको डिजायर चाहिए, और एस्बेस्टस आपको हीट से रेजिस्ट करवाता है। सेम जब आप रबर के साथ कवरिंग लगाते हैं तो स्ट्रेंथ आपको देता है वही आपका जो इंटरनल जो आपका मटेरियल है वोवन कॉटन डक, वो आपको स्ट्रेंथ देता है, बट उसको रेजिस्टेंस आपको बाकी सारे जो फैक्टर्स होते हैं एक्सटर्नल फैक्टर्स, जब आप आपके हॉपर से जब आपका मटेरियल आप डिस्चार्ज करते हैं तो वो जिस फोर्स के साथ आपको ड्रॉप होता है कन्वेयर बेल्ट के ऊपर, उन सारे चीज़ों से रेजिस्ट करने के लिए आपको रबर के कोटिंग्स प्रोवाइड किए जाते हैं। नायलॉन के कोटिंग भी प्रोवाइड किए जाते हैं। जब डिपेंड करता है कि आप किस तरह का मटेरियल ले जा रहे हैं उसके हिसाब से ये सारे कवरिंग्स प्रोवाइड किए जाते हैं। अब कन्वेयर बेल्ट के साथ बाद जो दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है वो होता है आपका हेड पुली। हेड पुली क्या होता है? दो तरह के पुलीज आपके यूज होते हैं, आप एक स्टार्ट पे देख रहे होंगे, एक आप एंड पे देख रहे होंगे। ये दोनों तरह के जो पुलीज होते हैं ये दोनों सिमिलर टाइप के पुलीज होते हैं, हेड पुली और टेल पुली। अब ये हेड पुली और टेल पुली कैसे डिसाइड होता है? तो हेड पुली हम लोग कहते हैं जिस पुली में आपको मोटर्स कनेक्टेड रहेंगे और गियर बॉक्स कनेक्टेड रहेगा, आपका ये टोटल जो कन्वेयर बेल्ट होता है ये मूव करता है। जब ये मूव करता है तो इसका मतलब है कि कोई एक पुली जो है वो आपका किसी एक मोटर से कनेक्टेड होगा, ताकि जब मोटर चलेगा तो फिर ये सारे बेल्ट जो होंगे ये पुलीज आपको मूव करेंगे, पुलीज मूव करेंगे तो इसके ऊपर से जो आपका ये बेल्ट कनेक्टेड है फिर ये बेल्ट मूव करेगा। तो पुलीज को मूव करने के लिए मोटर्स की जरूरत होती है, लेकिन अब मोटर्स का स्पीड जो होता है वो ज़्यादा होता है और वो एक फिक्स्ड स्पीड का होता है, तो उस स्पीड को कम स्पीड या ज़्यादा स्पीड, अलग अलग स्पीड में करने के लिए हम लोग मोटर और पुलीज के बीच में गियर बॉक्स का यूज़ करते हैं। सेम जैसे हम लोगों का व्हीकल में, कार्स वगैरह में यूज़ होता है, वैसे ही हम लोगों का एक गियर बॉक्स होता है। उस गियर बॉक्स का काम होता है कि मोटर की कैपेसिटी कुछ ज़्यादा है, लेकिन उसको आपको किस स्पीड में सेट करना है वो स्पीड आप सेट कर सकते हैं अपने गियर बॉक्स से। तो गियर बॉक्स प्रोवाइड करने के बाद गियर बॉक्स से कनेक्टेड रहता है आपका हेड पुली और गियर बॉक्स के दूसरे एंड से कनेक्टेड रहता है आपका मोटर। तो जिस पुली में आपका गियर बॉक्स और मोटर कनेक्टेड रहेगा वो आपका हेड पुली होगा। हेड पुली क्यों कहेंगे? क्योंकि जब मोटर चलेगा तो आपका जब पुली मूव करना शुरू होगा तो सबसे पहले आपका ये पुली मूव करेगा, ये पुली मूव करेगा तो इसके साथ साथ ये बेल्ट मूव करेगा, बेल्ट मूव करेगा तो एक एक करके सारे पुलीज मूव करेंगे और फिर उसके बाद अल्टीमेटली ये वाला पुली मूव करेगा। तो इस पुली को मूव होने के लिए पहले इस पुली को मूव होना पड़ेगा, इसलिए इसको हम लोग कहेंगे टेल पुली। टेल पुली मतलब है कि ये पहले जो पुली चलेगा वो हेड पुली होगा सबसे आगे, और टेल पुली का मतलब होगा कि सबसे पीछे, जो सबसे लास्ट में चलेगा। इसके हिसाब से इसका नोमेनक्लेचर किया जाता है हेड पुली और टेल पुली। तो आपको ये दोनों समझ में आ गया होगा कि हेड पुली कहते हैं जिसको हम लोग ड्राइव करते हैं, जिस पुली को हम लोग चलाते हैं, और उसके वजह से जो दूसरा वाला आपका दूसरे एंड पे जो पुली आपका मूव होगा वो होगा आपका टेल पुली। क्योंकि इसमें आप आगे और पीछे के हिसाब से हेड और टेल नहीं बोलते हैं, इसमें मूवमेंट के हिसाब से आप हेड और टेल बोलते हैं। तो हेड पुली हो गया हम लोगों का जिसमें मोटर कनेक्टेड है। अगर मोटर यहां कनेक्टेड होता तो ये आपका हेड पुली होता, ये आपका टेल पुली होता, ठीक है। तो ये दोनों हो गए हेड पुली और टेल पुलीज। अब इन दोनों हेड पुलीज और टेल पुलीज के बाद आप देख रहे हैं यहाँ दो ब्लू कलर के स्नब पुली। अब ये स्नब पुली का काम क्या है? आप जब एक ये पुली लगाते हैं, ये आपका फॉर एग्जाम्पल हेड पुली है या टेल पुली है, तो अब इस टेल पुली में आपका जो कन्वेयर बेल्ट है वो यहां से आ रहा है, ये हम लोग इसको दूसरे कलर से बनाते हैं, ये यहां से आ रहा है और यहां आकर के इसका कॉन्टेक्ट बन रहा है बेल्ट के साथ। अब ये इस पूरे बेल्ट के पुली के साथ ये यहां से अटैच्ड है और यहां तक अटैच होने के बाद ये आपको सीधा चला जा रहा है। अगर ये एक स्ट्रेट बनता तो ये एक इस तरह से बनता और यहाँ पे भी आपको एक दूसरा पुली होता, ये इधर से जाकर के मूव कर जाता, इस तरह से रोटेट हो जाता। तो आपको टोटल कॉन्टेक्ट एरिया कितना बना, ये बना, इसको हम लोग कहते हैं आर्क, कि कन्वेयर बेल्ट आपके पुली के साथ क्या डिस्टेंस बना रहा है, तो वो ये वाला डिस्टेंस जो है ये कनेक्ट कर रहा है। मतलब पुली जब आपका मूव करेगा तो सिर्फ ये वाला जो एरिया होगा ये आपका टच में होगा पुली के साथ, आपका बेल्ट के साथ। तो ये आपका कहलाता है आर्क, आर्क ऑफ पुली। अब ये वाला जितना आपका आर्क कम होगा उतना आपका स्लिप होने का चांस ज्यादा होगा, क्योंकि अगर आप एक सर्कल में सिर्फ अगर आप इतना ही दूर अगर आप इसका कांटेक्ट रखते और जब ये पुली मूव करता तो हो सकता है कि ये डिस्टेंस बहुत कम आपका अटैच्ड है, तो एक बार आपको ये बेल्ट मूव करता, लेकिन हो सकता है कि अगले रिवॉल्यूशन में वो स्लिप कर जाता, फिर थर्ड रिवॉल्यूशन में वो पकड़ता, तो आपको ये आर्क आपका कम हो जाता है। तो जितना ये आर्क आपका ज्यादा होगा, अगर ये यहां तक आपका अटैच होगा तो सिर्फ ये रिमेनिंग लेंथ रह जाएगा, बाकी पूरा ये जो सर्कुलर में से 3/4 जो सर्कुलर होगा ये आपका पुली के साथ कनेक्टेड रहेगा।
तो जितना ज़्यादा आर्क आपका पुली के साथ बनेगा उतना इस बेल्ट का जो मूवमेंट होगा वो स्मूथ होगा, उतना स्लिप के चांसेस जो है वो कम हो जाएंगे। तो ये चीज़ आप कैसे कर सकते हैं, जब आप इस बेल्ट को यहाँ तक ले जाएं, लेकिन जब आप इस बेल्ट को यहाँ तक ले जाएंगे तो ये बेल्ट आपका इस डायरेक्शन में चला जाएगा, क्योंकि आपको बेल्ट को टर्न करना है, आपको बेल्ट को यहाँ से आपको बेल्ट को इस डायरेक्शन में वापस आपको ले जाना है। तो जब इस डायरेक्शन में वापस ले जाना है तो यहाँ पे अगर आप एक पुली लगा देंगे और यहाँ से आप बेल्ट को ला करके फिर इस वाले पुली के टॉप में ऐसे एडजस्ट कर देंगे, तो ये क्या होगा कि ये अब जो कॉन्टैक्ट बना इसका, ये वाले बेल्ट का पुली के साथ, ये यहाँ तक आया और यहाँ से आकर के ये इधर चला गया। इसका मतलब है ये वाला पॉइंट हो गया अब आपका कॉन्टैक्ट का। तो पहले पॉइंट कहाँ था कॉन्टैक्ट का, यहाँ पे था। अब पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट क्या है, ये है। तो आपका आर्क थोड़ा सा इंक्रीज हो गया। तो ये एक पुल्ली बढ़ाने से आपका ये आर्क का जो लेंथ है ये इंक्रीज हो जाता है। सेम आपको होता है इस वाले साइड में भी, अगर आपको यहाँ पे भी बढ़ाना है, जैसे आपका ये हेड है, आपको यहाँ पे भी बढ़ाना है, तो आप क्या करेंगे, एक पुल्ली यहाँ लगा देंगे और इस बेल्ट को आप यहाँ से ला करके फिर यहाँ आप इसके ऊपर इस तरह से चढ़ा देंगे और ये स्ट्रेट आ जाएगा। तो ये इसका कॉन्टैक्ट एरिया यहाँ तक आ गया जो पहले आपका यहाँ तक था। तो ये कॉन्टैक्ट एरिया को, ये जो आर्क ऑफ पुली है, इसको हम लोग एक्सटेंड करने के लिए हम लोग जो पुली का यूज करते हैं वो पुली कहलाता है आपको स्नब पुली। ठीक है, अब स्नब पुली के बाद आपको कई बार क्या होता है कि आप देखेंगे कन्वेयर बेल्ट ये बिल्कुल इस तरह का ही होता है, इस तरह का कन्वेयर बेल्ट होता है। जैसे कि आप अगर आप एलिवेटर्स का अगर आप एग्जांपल लेंगे, आप मॉल्स वगैरह में जाते होंगे, वहां पे आप एलिवेटर यूज करते होंगे, तो एलिवेटर भी एक तरह का आप देखें तो आपको कन्वेयर बेल्ट है, लेकिन उसमें क्या है, ऊपर की तरफ में स्टेप्स हो जाते हैं और फिर जब वो नीचे की तरफ आप देखेंगे तो नीचे से आप देखेंगे एक स्टील का बॉक्स बना हुआ रहता है, उसके अंदर में ही ये सारा मूवमेंट होता है। तो वैसे केसेस में तो आपको ये बिल्कुल इस तरह के कॉन्सेप्ट पे वर्क करता है, चाहे ये हॉरिजॉन्टल हो चाहे ये आपका इंक्लाइंड हो, कॉन्सेप्ट आपका उसका ये वाला रहता है। लेकिन कई बार क्या होता है, जब आप कन्वेयर बेल्ट यूज करते हैं, इसमें आप मटेरियल डाल रहे हैं, मटेरियल कन्वे होके जा रहा है, मतलब ये वाला जो पोर्शन है यहां से लेकर के यहां तक ये लोडेड रह रहा है। अब जब ये लोडेड रहने के बाद यहां तक आ रहा है और यहां पे से आपका एक इस तरह से कवर लगाया हुआ है, तो अब जो मटेरियल कंक्रीट और एग्रीगेट्स जो ये सारे मटेरियल्स आपको मिक्स होकर यहां से आ रहे थे, ये आपको यहां आकर के क्या होगा, ड्रॉप हो जाएगा, यहाँ पे आपको स्टोर हो जाएगा, लेकिन बेल्ट तो वापस अंदर की तरफ आ जाएगा। तो अब क्योंकि ये लोडेड था इतना दूर, इसकी वजह से कई बार क्या होता है कि लोडेड होने की वजह से आप देखते होंगे कि आपका सैग आ जाता है। जैसे आप वायर्स में देखते होंगे इलेक्ट्रिक पोल्स के बीच में जो कनेक्टेड है वो अपने लेंथ की वजह से उसमें क्या होता है, सैग आ जाता है। वैसे ही इनमें भी कई बार क्या होता है, सैग आ जाता है। तो जैसे ही ये यहां से आपको नीचे की तरफ आते हैं, तो क्योंकि ये अपने डिजायर्ड लेंथ से एक डिजाइन करके इसका टोटल लेंथ डिसाइड किया गया था, लेकिन लोड पड़ने की वजह से क्या हो रहा है उसमें और उसका जो साइज है वो एक्सटेंड होता जा रहा है, उसमें सैग आते जा रहा है। तो सैग आते जा रहा है तो इस सैग को एडजस्ट करना पड़ता है, अदरवाइज आपका कन्वेयर बेल्ट है वो कुछ ऐसा नहीं होगा कि ये ऐसा होता चला जाएगा। जैसे ही आप यहाँ मटेरियल डालेंगे ये आगे आकर के यहाँ पे डिफ्लेक्ट कर जाएगा, फिर नीचे में जो इसके सपोर्ट्स लगे हुए हैं वो उसमें टच करेगा, तो आपका कन्वेयर बेल्ट में ऑब्स्ट्रक्शन आएगा, कन्वेयर बेल्ट आपका रुक जाएगा।
तो ये सैग को हटाने के लिए, इस डिफ्लेक्शन को हटाने के लिए, इसके टाइटनेस को मेंटेन करने के लिए आप क्या करते हैं कि कई बार इस कन्वेयर बेल्ट को, ये जो रेड वाला आप लाइन देख रहे हैं ये आपका कन्वेयर बेल्ट है, आप कन्वेयर बेल्ट को थोड़ा नीचे की तरफ ले आते हैं और एक पुली के अराउंड उसको ऐसे रोटेट कर देते हैं और उस पुली को आप एक वेट से डाउन करके रखते हैं। अब ये वाला जो डाउन करके रखते हैं, ये वाला चीज जो होता है, ये टोटल सिस्टम जो आप देख रहे हैं, ये सिस्टम होता है एडजस्टेबल। जितना आपका सैग आ रहा है उसके हिसाब से, अगर आपका जैसे फॉर एग्जांपल 10 mm का अगर आपका डिफ्लेक्शन आ रहा है तो आपको रिक्वायर्ड हुआ कि अगर आप इसको 20 mm अगर आप नीचे ले आएंगे तो ये स्ट्रेट हो जाता है अगर, तो आप इसको क्या करेंगे 20 mm नीचे की तरफ ले आएंगे। मतलब यहां से ये जो स्ट्रेट जा रहा था आप उसको नीचे की तरफ ले आए, तो नीचे की तरफ ले आए तो ये स्ट्रेट हो गया। फिर कल को लोडिंग पड़ते पड़ते अगर इसमें फिर से डिफ्लेक्शन आने लगा तो फिर आप इसको और नीचे करेंगे। तो जितना आप इसको नीचे चाहें तो कर सकते हैं। ये इसका एक सिस्टम बना हुआ रहता है, जब आप अभी वीडियो देखेंगे इसके बाद तो उसमें आपको दिखेगा कि इसको हम लोग ऊपर और नीचे कर सकते हैं। तो इस वाले पूरे पोर्शन को हम लोग कहते हैं vertical gravity take up pulley. ये आपको है टेकअप पुली, और ये जो है इसमें लोड जो लगा हुआ है इसको हम लोग कहते हैं वेट, ये तो हम लोगों को पता होगा, ये है वेट, ये है आपको टेकअप पुली, और ये जो पूरा सिस्टम है ये है vertical gravity take up pulley. मतलब आपको ये ग्रेविटी के अगेंस्ट और ग्रेविटी के साथ आपको ये मूव करता है। अगर ग्रेविटी की तरफ जाना है तो हम लोग वेट रहता है, जैसे ही हम लोग उसको लूज करते हैं ये ग्रेविटी से नीचे चला जाता है, या फिर हम लोगों को अगर ऊपर ले जाना होता है तो हम लोग उसको ऊपर की तरफ अगेंस्ट the gravity ला करके जहां पे भी फिक्स करना हो वहां पे फिक्स कर लेते हैं। तो ये क्यों यूज करते हैं, इस बेल्ट के जो हम लोगों का जो टेंशन है उसको मेंटेन करने के लिए, क्योंकि टेंशन मेंटेन रहेगा तो बेल्ट बिल्कुल स्ट्रेट रहेगा, उसमें सैग नहीं आएगा, उसमें डिफ्लेक्शन नहीं आएगा। अब जो क्योंकि हम लोग इसको कन्वेयर बेल्ट को हम लोग बेंड कर रहे हैं, अब बेंड करके हम लोग नीचे की तरफ यहाँ ला रहे हैं क्योंकि अदरवाइज ये स्ट्रेट चला जाता। अब आप कन्वेयर बेल्ट को सीधा यहाँ से इस तरह से कन्वेयर बेल्ट चल रहा है तो आप अचानक से ऐसे तो नहीं बना सकते उसको। इसका मतलब है कि आप यहाँ पे एक पुल्ली देंगे तभी तो ये इस पुल्ली से इस तरफ आकर के इस पुल्ली पे रेस्ट करेगा, और जैसे जैसे ये पुल्ली मूव करेगा वैसे वैसे ये कन्वेयर बेल्ट जो होगा ये आगे की तरफ इस तरह से मूव करेगा। अगर ये उल्टा मूव करता है तो ये कन्वेयर बेल्ट इस तरह से आपको मूव करेगा। तो ये मूव करता है इस पुली के हेल्प से। तो ये जो दो ग्रीन आप छोटा पुली देख रहे हैं इसको हम लोग कहते हैं बेंड पुली। इसका काम है कन्वेयर बेल्ट को बेंड करना। तो ये बेल्ट को बेंड कर रहा है इसलिए इसका नाम है बेंड पुली। ये दोनों आपको कांटेक्ट बढ़ा रहा है, पुली हेड और टेल पुली के साथ बेल्ट का कांटेक्ट बढ़ा रहा है, तो इसको हम लोग कहते हैं स्नब पुली और इसको हम लोग कहते हैं टेकअप पुली। तो ये बेसिकली सारे जो हैं ये आपके मेन इक्विपमेंट्स है जो आप कन्वेयर बेल्ट में यूज करते हैं। अब इसके अलावा आपको एक कंपोनेंट यूज होता है, वो होता है आपको screw take up. Screw take up क्या होता है, जो सेम कॉन्सेप्ट आप यहाँ पे किए वर्टिकल टेकअप के साथ कि आपको ये टेंशन को मेंटेन रखने के लिए आप इसको ऊपर नीचे एडजस्ट करते हैं, तो ये हुआ आपको वर्टिकल डायरेक्शन में। यही चीज अगर आप हेड पुली और टेल पुली के साथ अगर आप करना चाहिएगा कि आपको ये लेंथ जो है वो थोड़ा इंक्रीज करना पड़ रहा है 5 मीटर्स या 10 मीटर्स, तो आप इसको क्या करते हैं, एडजस्टेबल रखते हैं। एडजस्टेबल का मतलब है कि आप अगर अपने कन्वेयर बेल्ट को रोकेंगे, बेल्ट का आप लेंथ हटाएंगे और आप इस हेड पुली को आगे की तरफ एक्सटेंड कर देंगे इसी डायरेक्शन में, या फिर इस टेल पुली को इसी डायरेक्शन में आप पीछे की तरफ एडजस्ट कर देंगे और इसका लोकेशन आप यहाँ पे बना देंगे इस तरह से। तो ये जो आप कर सकते हैं अगर आप, तो फिर वो कहलाता है स्क्रू टेकअप। अगर नहीं कर सकते हैं तो फिर वो हेड पुली और टेल पुली है। लेकिन अगर ऐसा सिस्टम दिया हुआ है तो उस सिस्टम को हम लोग कहते हैं स्क्रू टेकअप। ये जो सिस्टम है जो आपको आगे और पीछे कर सकते हैं, इसको हम लोग कहते हैं स्क्रू टेकअप। इसके अलावा एक कंपोनेंट और जो आप अभी नहीं देख पा रहे हैं इमेज में, वो है आपका आइडलर्स। आइडलर्स क्या होता है? आइडलर्स का आपको हम एक जनरल शेप बता देते हैं। ये इस तरह से, ये एक आपका एक पुली है जो रोटेट करता है, ये आपका एक पुली है और ये आपका एक पुली है। ये तीनों पुली जो है ये एक इस तरह से एक किसी सेंट्रल रॉड से ऐसे कनेक्टेड है और इसके ऊपर आपका ये वाला कन्वेयर बेल्ट चलता है। हम लोग समझिए कि कन्वेयर बेल्ट का एक क्रॉस सेक्शन देख रहे हैं, ये कन्वेयर बेल्ट आपका, ये हम लोग लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन देख रहे थे, हम लोग एक तरह से एलिवेशन देख रहे हैं। ये अगर हम लोग इसको यहाँ सामने से ऐसे कट करके देखेंगे तो ये आपको इस तरह से स्टैंड पे ऐसे रहता है और इसके ऊपर आपका कन्वेयर बेल्ट इस तरह से चलते रहता है। अब ये अगर इंक्लाइंड होगा तो ये इंक्लाइन में आपको आइडलर्स लगे होंगे। आइडलर्स का लोकेशन होता है, जैसे एक आइडलर यहाँ लगा हुआ है, दूसरा आइडलर यहाँ लगा हुआ है, तीसरा आइडलर यहाँ लगा हुआ है। इसका काम होता है आपको सपोर्ट देने का, तो ये सपोर्ट देता है। ये जो आपके रोलर्स लगे होते हैं, जैसे जैसे आपको ये आगे की तरफ मूव करता है, ये रोलर्स भी साथ साथ मूव करते हैं और ये पूरा बेल्ट सिस्टम जो है ये आपको मूव करता रहता है। और इसी के साथ आपको रिटर्न वाले में भी एक आपको जो इस तरह से रोलर लगा रहता है, इसको हम लोग कहते हैं रिटर्न आइडलर। Return idler. तो आइडलर में आप दो कंपोनेंट पढ़ेंगे, एक आइडलर और एक पढ़ेंगे आप रिटर्न आइडलर। दोनों में डिफरेंस क्या होगा? आइडलर होता है आपको टॉप बेल्ट के लिए और रिटर्न आइडलर होता है आपको बॉटम बेल्ट के लिए। मतलब जैसे आप ऊपर उसको मूव करने में हेल्प किए, अगर आप देखेंगे तो अभी आपका इस हेड पुली और टेल पुली के बाद बीच में आपको कहीं पे भी सपोर्ट नहीं दिख रहा था। जब हम ये ब्लू वाला नहीं बनाते हैं अगर, तो आपको बीच में कहीं पे सपोर्ट नहीं दिख रहा है। तो आखिर इसका मतलब है क्या कि ये इस तरह से डिफ्लेक्ट तो नहीं कर जाएगा। तो छोटे छोटे इंटरवल्स पे, 5 मीटर के इंटरवल्स पे, 4 मीटर के इंटरवल्स पे हम लोग इस तरह से एक सपोर्ट देते हैं। ये सपोर्ट आपको 3 मीटर के अगर जैसे जो डिजाइन करते हैं, जितना लोड कैरिंग कैपेसिटी के हिसाब से पता चलता है कि 3 मीटर पे अगर हम लोगों को सपोर्ट देना होगा तो हम लोग इस तरह से बनाते हैं। यही वाला बेल्ट जब आगे जाके नीचे आता है तो ये यहाँ से बेल्ट इस तरह से वापस आ रहा होता है। ये वाला जो ऊपर का ब्लू लाइन है ये जा रहा होता है, फिर यहाँ से ऐसे रोटेट करके पुली से ये नीचे से आ रहा होता है। तो इसके मूवमेंट के लिए भी यहाँ पे आपको इस तरह से आइडलर्स लगे होते हैं।
तो ये जो आइडलर्स लगे होते हैं ये इसी बेल्ट को नीचे भी सपोर्ट करते हैं, क्योंकि नीचे आपको पुली, स्नब पुली और बेंड पुली जो है ये जरूरी नहीं है कि बहुत कम डिस्टेंस पे हो। अगर आप ये 50 मीटर का बना रहे हैं तो ये हो सकता है कि इस टेल पुली और इस वाले ये स्नब पुली और इस वाले बेंड पुली के बीच में हो सकता है 15 मीटर का गैप हो। आपको ये तो पता नहीं है कि ये कितना मीटर के गैप पे होगा। तो इसके बीच में हम लोग इस तरह से रिटर्न आइडलर्स लगाते हैं ताकि ये जो मूवमेंट है उसको भी सपोर्ट मिलता रहे, नहीं तो बेल्ट आपका क्या होगा, नीचे के साइड से आपका बेंड कर जाएगा, तो भी आपका जो उसका टेंशन होगा वो रिड्यूस हो जाएगा। तो इन सारे चीज़ों को अवॉइड करने के लिए हम लोग आइडलर्स का यूज़ करते हैं। आइडलर्स आप कह सकते हैं कि आपके कन्वेयर बेल्ट का सपोर्ट सिस्टम होता है। तो कन्वेयर बेल्ट आपको टॉप में भी होता है, बॉटम में भी होता है। तो टॉप के सपोर्ट को आइडलर कहते हैं, बॉटम के सपोर्ट को रिटर्न आइडलर कहते हैं। तो ये सारे आपके वो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं जो आपको एक कन्वेयर बेल्ट में पता होना चाहिए। इसके अलावा आप कन्वेइंग इक्विपमेंट में यूज़ करते हैं, आपके ट्रैक्टर्स होते हैं, डंपर्स होते हैं और आपके ट्रक्स होते हैं। तो इन तीनों के इमेजेस वैसे आपके स्क्रीन पे आ जाएगा कि ट्रैक्टर्स क्या होता है, डंपर्स क्या होता है और ट्रक्स क्या होता है। ये तीनों आपके कन्वेइंग इक्विपमेंट्स होते हैं। आपको डिजायर्ड कंडीशन के हिसाब से कि आपको कन्वेयर बेल्ट यूज़ करना है या फिर आपको ये तीनों में से कोई एक कन्वेइंग इक्विपमेंट यूज़ करना है, वो साइट के कॉस्टिंग कंडीशन के हिसाब से, लोकेशन के हिसाब से और क्या फीजिबल होता है। अगर आपको कन्वेयर बेल्ट फीजिबल कंटिन्यूस अगर आपको सप्लाई करना है या फिर अगर आपको बैचेस बाय बैचेस सप्लाई करना है, जैसे हम लोग अगर ट्रैक्टर्स ट्रक्स वगैरह यूज़ करते हैं तो उसमें एक बैच जाता है, फिर थोड़ी देर बाद उसमें दूसरा बैच जाता है। अगर हम लोगों को वैसा सिस्टम फीजिबल है तो फिर तो हम लोग ट्रैक्टर्स और ट्रक यूज़ करेंगे। लेकिन अगर हम लोगों को कंटिन्यूस सप्लाई देना है तो वैसे केसेस में हम लोगों को, जैसे कॉन्क्रीट हम लोगों का कहीं प्रिपेयर्ड हो गया, अब वो आया आपका आरएमसी ट्रक से आपका कंक्रीट आपका डिस्चार्ज हो गया और वो साइड से 50 मीटर की दूरी पे है और उस बीच में आपको वही जो सारा ड्रेन वाला कॉन्सेप्ट था वो सारा हो रहा है। तो वैसे केसेस में कंक्रीट जब प्रिपेयर्ड आ रहा है तो आप उसको ट्रक्स में डाल करके फिर आप वापस साइड पे ला करके डिस्चार्ज नहीं कर सकते हैं। फिर वैसे केसेस में आपका ट्रैक्टर्स, डंपर्स और ट्रक्स जो है वो कन्वेइंग इक्विपमेंट नहीं रह जाता है। अब आपका नीचे में सामने में ड्रेन है तो आप वहां से किसी मैनुअल जो आपका मशीन होता है आप मैनुअल उसमें एक ट्रॉली में रख करके मैनुअली भी आप उसको साइड तक नहीं ले जा सकते हैं। तो वैसे केसेस में फिर आपको कन्वेयर बेल्ट इंस्टॉल करना पड़ेगा। आप डायरेक्टली हॉपर से आप अपने कंक्रीट को आप सीधे कन्वेयर बेल्ट में पुट करेंगे, वो कन्वेयर बेल्ट टोटल आपका कवर्ड होगा ताकि अगर रेनी सीजन भी है या सनलाइट की वजह से वो कंक्रीट का जो प्रॉपर्टीज है वो चेंज ना हो जाए। अब वो सीधा आपको साइट पे ले जा करके जिस लोकेशन पे आपको चाहिए वहां डायरेक्टली वो कंक्रीट तुरंत डिस्चार्ज हो जाएगा। बहुत ज़्यादा टाइम कन्वेयर बेल्ट से एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन में नहीं लगता है, हार्डली आपको 3 से 4 मिनट के इंटरवल पे आपका कंक्रीट जो होगा वो डिलीवर हो जाएगा और आप फिर उसको आगे कास्टिंग कर लेंगे। तो ये सारे पर्पज़ के हिसाब से देखना पड़ता है कि आपको कन्वेयर बेल्ट कहाँ पे यूज़ करना होता है। बाकी सारे डिटेल इन्फॉर्मेशन जो है वो आपके नोट्स में रहेंगे। इसमें आपको एडवांटेजेस रहेगा, डिसएडवांटेजेस रहेगा, आपको कंडीशंस है कि हम लोग क्यों कैसे यूज़ कर सकते हैं, कॉस्ट इफेक्टिव होना चाहिए, ये सारी चीज़ें प्रॉपरली एक्सप्लेन करके आपके नोट्स में प्रोवाइडेड है। तो आपको अब इसके बाद एक वीडियो आएगा, इस वीडियो में हम लोग जो ये सारे Parts अभी डिस्कस किए हैं ये सारे Parts को हम लोग उस वाले वीडियो में देखेंगे और उसमें समझने की कोशिश करेंगे।
अब ये जो आप एक रोटेटिंग पुल्ली देख रहे हैं, ये रोटेटिंग पुल्ली को हम लोग कहते हैं हेड पुली। इसमें आपको एक गियर बॉक्स और आपको मोटर कनेक्टेड है। जो पुल्ली के जस्ट लेफ्ट हैंड साइड में जो आप ब्लू कलर का देख रहे हैं वो है आपका गियर बॉक्स, और उसके लेफ्ट हैंड साइड में जो आप कॉर्नर में देख रहे हैं वो है आपका मोटर। मोटर पुल्ली को ड्राइव करता है, बट गियर बॉक्स उसके स्पीड को कंट्रोल करता है। अब अगर आप हेड पुली को ध्यान से देखेंगे तो इसमें आपको छोटे छोटे स्मॉल चेकर्ड बॉक्स टाइप के आपके कटिंग्स बने हुए हैं। इसको हम लोग कहते हैं लैगिंग। लैगिंग दिया जाता है ताकि आपका कन्वेयर बेल्ट जब आपके हेड पुली के ऊपर से रोटेट करे, उसके ऊपर से मूव करे, तो वो स्लिप ना हो हेड पुली पे। हेड पुली का मूवमेंट ज़्यादा हो और कन्वेयर बेल्ट उसके ऊपर स्लिप ना होने लग जाए, इसके लिए हम लोग हेड पुली में लैगिंग्स प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट आप देख रहे हैं स्नब पुली। स्नब पुली के बारे में हम लोग डिस्कस कर लिए थे कि ये हमारा आर्क ऑफ कॉन्टैक्ट जो है बेल्ट का वो हेड पुली के साथ इंक्रीज़ करता है। इसके बारे में हम लोग बोर्ड पे पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। अब हम लोग डिस्कस करेंगे बेंड पुलीज क्या होता है। ये आपके कन्वेयर बेल्ट का बॉटम वाला पोर्शन है। हम लोग डायग्राम में बोर्ड पे डिस्कस किए थे कि बेंड पुलीज आपको बॉटम साइड में जहाँ से आपको अपने कन्वेयर बेल्ट को नीचे की तरफ बेंड करना पड़ता है टेकअप पुलीज की तरफ, वहाँ जो हम लोग ये दो पुलीज प्रोवाइड करते हैं, ये दो पुलीज कहलाते हैं आपको बेंड पुलीज। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे टेकअप पुली। ये जो बेंड पुली से आपका कन्वेयर बेल्ट नीचे की तरफ एक साइड से बेंड हो रहा है, ये आपको टेकअप पुली से आपको वापस रोटेट होकर के ऊपर की तरफ जाता है और दूसरे बेंड पुली से ये वापस आगे की तरफ बढ़ जाता है। तो ये टेकअप पुली के बारे में भी हम लोग बोर्ड पे डिस्कस कर लिए हैं। इसके नीचे में आपको एक वेट लगा होगा, या तो वो सैंड बॉक्स होगा या फिर आपको कोई नॉर्मल वेट दिया गया होगा जिससे आपको इसको स्ट्रेच करके रखा जा सके। फिर आपको ये जो आप टेकअप पुली देखते हैं, इसका दूसरा फंक्शन ये भी होता है कि कई बार आपको अगर अपने साइड पे आपको कन्वेयर बेल्ट का लेंथ इंक्रीज़ करना होता है तो वो जो एक्स्ट्रा बेल्ट आप पहले सेफर साइड लेके चलते हैं उस बेल्ट को हम लोग ये बेंड पुली से नीचे बेंड करके जितना रिमेनिंग हाइट रह जाता है वहाँ तक हम लोग टेकअप पुली देते हैं। फिर जैसे जैसे हम लोगों का हाइट, हम लोगों को लेंथ इंक्रीज़ करना होगा कन्वेयर बेल्ट का, वैसे वैसे हम लोगों को ये टेकअप वाला जो डिस्टेंस है ये रिड्यूस करना होगा ताकि हमारा length of conveyor belt increase हो सके। तो ये आपको मूवेबल रहता है। हम लोग वेट के अगेंस्ट the gravity हम लोग इसको जब ऊपर करेंगे तो टेकअप पुल्ली ऊपर आएगा और आपका कन्वेयर बेल्ट का लेंथ जो होगा वो इंक्रीज़ हो जाएगा। जब हम कन्वेयर बेल्ट के इंक्लिनेशन की बात करते हैं तो जनरली जो इनका इंक्लिनेशन होता है हॉरिजॉन्टल से, ये 15 से 17 डिग्री तक का जनरली यूज़ किया जाता है, मगर आपके कंडीशन के हिसाब से आप इसको 30 डिग्री तक मैक्सिमम यूज़ कर सकते हैं। ये आप देख रहे हैं, ये आपका एक इंक्लाइंड कन्वेयर बेल्ट है। इसमें आप ये जो देख रहे हैं ये आपका टेल पुली है। अब आप देख रहे होंगे कि हेड पुली में आपके गियर बॉक्स और मोटर कनेक्टेड था, टेल पुली आपके बेल्ट के मूवमेंट से ही मूव करता है। टेल पुली में आपको कोई फोर्स जनरेट करने के लिए कोई इक्विपमेंट्स नहीं लगे होते हैं।
अब ये जो आप देख रहे हैं ये है आपका आइडलर्स। आइडलर्स के बारे में हम लोग डिस्कस किए थे कि आइडलर्स आपको इंटरमीडिएट सपोर्ट्स होते हैं आपके कन्वेयर बेल्ट के। अब आइडलर्स आपको दो टाइप के सपोर्टिंग फ्रेम के साथ आ सकते हैं, एक सेल्फ अलाइनिंग सपोर्टिंग फ्रेम और दूसरा आपका स्टेशनरी फ्रेम जिसको हम लोग फिक्स्ड फ्रेम भी कह सकते हैं। अब ये जो आप इमेज देख रहे हैं ये है आपका सेल्फ अलाइनिंग आइडलर। अब इसमें बेनिफिट क्या होता है कि ये अगर आपका बेल्ट किसी एक डायरेक्शन में ज़्यादा टिल्ट हो गया है या ज़्यादा रोटेट हो गया है तो सेल्फ अलाइनिंग आइडलर जो है वो आप उसको मैनुअली अपने हाथों से रोटेट कर सकते हैं ताकि आपके बेल्ट का एंगल थोड़ा चेंज हो और वो आपके सेंटर में आ जाए। लेकिन जो आपका फिक्स्ड फ्रेम वाला आइडलर होता है तो फिक्स्ड फ्रेम वाले आइडलर में आप ये मूवमेंट जो है ये नहीं कर सकते हैं। तो हम लोग जब भी कभी आइडलर्स प्रोवाइड करते हैं तो अल्टरनेट लोकेशंस पे एक फिक्स्ड फ्रेम वाला आइडलर्स यूज़ करते हैं, तो उसके बाद एक आपका सेल्फ अलाइनिंग वाला आइडलर यूज़ करते हैं। अब ये जो आप देख रहे हैं ये आपका जो बेल्ट जब रिटर्न होता है, जो बॉटम वाला साइड होता है बेल्ट का, इसमें हम लोग डिस्कस किए थे कि इसमें जो हम लोग आइडलर यूज़ करते हैं ये आपका रिटर्न आइडलर कहलाता है। अब ये भी आपका जनरली जो आप ज़्यादातर यूज़ देखते हैं ये आपका सेल्फ अलाइनिंग ही रहता है, क्योंकि इसमें बेनिफिट होता है कि अगर आपका बेल्ट ऊपर आपका फिक्स्ड और अल्टरनेट आप सेल्फ अलाइनिंग आइडलर दे रहे हैं तो आपको अगर बेल्ट का मूवमेंट ऊपर से एडजस्ट नहीं हो सकता है तो आपका नीचे रिटर्न आइडलर अगर सेल्फ अलाइनिंग होगा तो उससे आप अपने बेल्ट के पोजिशन को सेट कर सकते हैं। अब एक और पार्ट जो आपको पता होना चाहिए वो है आपका इम्पैक्ट आइडलर। इम्पैक्ट आइडलर क्या होता है कि जैसे आप फीडर कन्वेयर अगर यूज़ कर रहे हैं तो आपके हॉपर से जैसे अगर आप कंक्रीट हो या फिर आपका कंक्रीट का मटेरियल्स अगर आप डिस्चार्ज करते हैं तो वो डायरेक्टली बेल्ट के ऊपर आकर के गिरता है। तो उस लोकेशन पे जहाँ पे आपका इम्पैक्ट आना है, जहाँ पे आपके मटेरियल्स डायरेक्टली कन्वेयर बेल्ट पे आके गिरते हैं, वहाँ नीचे में हम ये सपोर्टिंग आपको आइडलर स्मॉल डिस्टेंसेस पे प्रोवाइड करते हैं, तो ये कहलाता है आपका इम्पैक्ट आइडलर। तो इम्पैक्ट आइडलर में आप देख रहे होंगे कि आपको रबर के कोटिंग्स प्रोवाइडेड रहते हैं जो आपके शॉक को एब्जॉर्ब करने के लिए दिया रहता है। अब ये जो आप कवर देख रहे हैं ये जनरली जब आप कंस्ट्रक्शन साइट पे यूज़ करते हैं कन्वेयर बेल्ट को तो उसमें आपको ये कवर्स दिया जाता है ताकि बाहर से जो इन्वायरमेंटल फैक्टर्स हैं वो आपके जो मटेरियल्स हैं या जो आपका कंक्रीट है उसको इफेक्ट ना करे। और ये आपका यूज़ हो रहा है, इसको हम लोग कहते हैं प्रेसिंग रोलर। प्रेसिंग रोलर का काम होता है कि जब भी आपको एक इंक्लाइंड कन्वेयर बेल्ट यूज़ करना होता है तो उस केसेस में आपको जहां से स्ट्रेट होने के बाद से बेल्ट इंक्लाइन होता है उस जॉइंट पे आप ये प्रेसिंग रोलर ऊपर से प्रेस करते हैं ताकि आपका बेल्ट नीचे की तरफ प्रेस हो और आगे जो आपका इंक्लिनेशन स्टार्ट हो रहा है तो उससे आपका मटेरियल का स्पिलेज आपका नहीं हो, कन्वेयर बेल्ट से वो मटेरियल आपको स्पिल ना कर जाए।
तो I hope आपको आज के इस क्लास में कन्वेयर बेल्ट क्या होता है और उसके सारे इक्विपमेंट्स क्या होते हैं और आपको कन्वेइंग इक्विपमेंट्स क्या होता है ये समझ में आ गया होगा। इसके साथ ही आपका यूनिट नंबर 4 कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट वाले क्लास में हम लोग यूनिट नंबर 5 पढ़ेंगे अर्थ मूविंग मशीनरीज के बारे में। तो I hope आपको आज के ये क्लास में ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। Thank you.